और अब बात हिसार से आई देश को शर्मना करने वाली खबर की हिसार के खरण अलिपूर गाउं में एक बार फिर रोडी वादी सोच की जलक देखने को में ली गाउं के मंदर में दलितों के जाने पर मनाही का बड़ा मामला सामने आया और गाउं के दलितों का आरोप है कि शिवरात्री के दिन दबंगों ने उन्हें मंदर में ना तो जल चड़ाने दिया और ना ही कावड चड़ाने दी मंदिरों में दलितों के आने जाने की मनाही इस मुद्दे को लेकर कई बार विवाद होते रहे हैं कई बार आंदोलन भी हुए हैं लेकिन आज भी हमारे देश में हमारे समाज में ये समस्या मौजूद है मैंने कारण पूछा वे क्यों निचड़ाने देते वह कहने लगे कि तुम्हारा जल निचड़ा है यहाँ पर उसी जक्तिया चमारा जल नहीं चड़ता निचड़ने नहीं देंगे कई लोगों का कहना था कि पूरे गाउं की तरफ से दलीतों की मंदिर में एंट्री पर मना ही नहीं है बलकि चंद शरार्ती लोग हैं जो इस तरीके का विवाद खड़ा कर रहे हैं लेकिन जब हम मंदिर के अंदर गए मंदिर के महंत से बात की तो कुछ अलग ही तस्वीर कुछ अलग ही सोच निकल क कर सामने आई अच्छा मंदिर में किसी भी जाद धर्म के लिए कोई भी वह नहीं है पाबंदी आने में जाद उतकी हैं यह उत्ति खास के डेरे महंतों के साथ एक और शक्स बैढ़े थे जो खुद को मंदिर का सेवादार बता रहे थे उन्होंने भी रीती रिवाज और परंपरा का हवाला देते हुए धर्यतों के मंदिर में आने पर पबंदी को सही बताया मंदिर में नियम ये है कि सुरू से प्रंपरा है ब्रह्मन, जाट, बनिया, सुनार जो ये ब्रादरी हैं, माली, ये हीर, गुजर, ये सभियां पर कवड़ चड़ाते आई हैं मंदिर के बाहर भी कुछ लोग ऐसे नजर आए जो इस रूड़ी बात सोच के खिलाफ थे इस बारे में सरपंच प्रतिनेदी का कहना है कि उस दोरान खुद गाउं में मौजूद नहीं थे लेकिन दलेतों की मंदिरों में एंट्री को लेकर कोई विवाद नहीं है सरपंच प्रतिनेदी के मुताबिक मंदिर में दलेतों की एंट्री को लेकर कोई विवाद नहीं है लेकिन मंदिर के महंत और खुद को सेवादार कहने वाले शक्स की बातें दूसी तरफ इशारा कर रही है कैमरमें रजिंदर के साथ महिंदर सिंग जी मीडिया और अब बात नर्सिंग यादव की रेसलर नर्सिंग यादव रियो उलिम्पिक जाने का उनका रास्ता साफ दिख रहा है नैशनल एंटी डूपिंग एजिंसी नाडा ने नर्सिंग यादव को डूपिंग मामले में क्लीन चिटती है और नाडा पैनल ने माना है कि इस मामले में नर्सिंग साज़िश के शिकार हुए रियो उलिम्पिक गेम्स जो है वो 5 अगस से शुरू हो रही है नर्सिंग 84 किलोग्राम कैटेगरी में भारत की दावेदारी पेश करेंगे अखिर कार करीब एक महीने से चला आ रहा सस्पेंस खत्म हो गया ये तै हो गया कि नर्सिंग यादव ही रियो उलिम्पिक ये 74 किलोग्राम कैटेगरी में भारत के लिए मेडल जीतने के लिए जोर आजमाईश करेंगे डोपिंग के डंक से क्लीन चिट मिलने के खुशी और राहत नर्सिंग के चहरे पर साफ दिख रही है वो इसे सच्चाई की जीत बता रही है नर्सिंग यादव के लिए खुद को पाक साफ साबत करना आसान नहीं था इसलिए वो इस मुश्किल लडाई में साथ देने वालों का शुक्रिया अदा करना भी नहीं भूले खास कर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का नजरे अब मेडल पर टेक चुकी है नर्सिंग रियों से खाली हाथ नहीं लोटना चाहते यानी नर्सिंग के होसले बुलंद है नाडा पैनल ने इस पूरे मामले की जांच के दौरान ये भी पाया कि नर्सिंग ने कुछ भी गलत नहीं किया और वो अपने एक विरोधी की साज़श का शिकार हो गए नाडा पैनल ने ये भी माना है कि एक एथलीट के लिए प्राक्टिस के दौरान अपनी ड्रिंक्स पर निगाह रखना मुम्किन नहीं है जिस प्रकार से देश की जनता ने देश की मीडिया ने इस मसले को उठाया है मुझे पूरी उम्मीद है कि नर्सिंग यादो रियो जाएंगे और मेडल ले करके आएंगे नर्सिंग को क्लीन चिट मिलने के बाद दिल्ली से लेकर नर्सिंग के शहर बनारस तक जश्न का सिलसिला शुरू हो गया परिवार वाले भी इस जश्न में शरीक है आखिर उनके लिए बेटे का रियो जाना किसी मेडल जीतने से कम नहीं है नर्सिंग को बधाई देने वालों का ताता लगा हुआ है नर्सिंग और सुशील के बीच विवाद दुनिया ने देखा लेकिन नर्सिंग को क्लींचिट मिले के बाद सुशील भी उन्हें ट्विटर के जरिये बधाई देना नहीं भूले ये बहुत अच्छी खबर है मैंने हमेशे नर्सिंग का समर्थन किया है और आगे भी उसका समर्थन करता रहूँगा नर्सिंग अब अपने नए अवतार और 125 करोड भारतियों की दुआउं के साथ रियो रवाना होंगे सुनेहरी काम्यावी का इंतजार रहेगा किरन चोपरा जी मीडिया कुलू में रगुनात मंदिर पर सरकार के अधिगरहन के मामले पर हिमाचल हाइकोट ने फिलहाल डूक लगा दी है हाइकोट ने इस मामले में प्रदीश सरकार से 11 दिन के अंदर जवाब मागा है और मामले की अगली सुनवाई अब 11 अगस्त को होगी हिमाचल प्रदेश हाइकोट में सोमपार को रगुनात मंदिर पर सरकार के अधिगरहन के मामले को लेकर कुलू के विधायक राजा महेश्वर सिंग की जन्हित याचिगा पर सुनवाई हुई इस सुनवाई में रोगनात मंदिर पर सरकार के अधिग्रहन पर रोक लगा दी गई है साथी परदेश सरकार ने 11 दिनों के अंदर अंदर जवाब मांगा है हिमाचर परदेश हाई कोट के अड़ोकेट चरनल शर्वन डोगरा ने बताया कि कोट ने सरकार के अधिग्रहन पर 11 अगस तक रोग लगा दी है और इसे लेकर सरकार से जवाब मांगा है कि ये अधिग्रहन किस अधार पर किया किया कि इस नोटिविकेशन के कॉंसिक्वेंस में जो कोई आगे की कारवाई है वो नहीं की जाएगी और जहां तक नोटिफिकेशन है वो क्योंकि हो चुकी है वो अभी पर करा रहेगी महिश्वा सिंग का आरोप है कि मंदिर का अधिग्रहन राजनीती के चलते किया जा रहा है परदेश सरकार ने 25 जुलाई को हुई कैबिनेट मीटिंग में इस मंदिर के अधिग्रहन का फैस्ता लिया था जिसका उन्होंने कड़ा विरोध किया है और इस मामले में मुख्यमंत्री वीर्भदर सिंग को ग्यापन भी सौंपा है बलके यह ऐसा मंदिर है जिसमें आम लोगों की आस्ता विश्वास है और आम लोगों का इंट्रेस्ट इसमें शामिल है भगवान रगुनाथ मंदिर के सरकारी करण को लेकर विधायक महिश्वर सिंग ने हाई कोट में चुनोती दी है महिश्वर सिंग का आरोप है कि रगुनाथ मंदिर एक निजी मंदिर है जिसका अधिग्रहन करने का अधिकार सरकार के पास नहीं है वही अधिग्रहन को लेकर जिरा प्रशासन ने राज परिवारों के दो सदस्यों महेश्वर सिंग और दानवेंदर सिंग को नोटिस दे रखा है मुही प्रेम शर्मा जी मीडिया शिम्ला राद इस बुलेटन में फिलहा लेतना ही नमस्कार